अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही आसान ब्रेकफास्ट बनाने की रेसिपी, जिसको कि आप बहुत ही इजीली बहुत ही क्विकली बना लेंगे और बहुत टेस्टी बनता है। इसका नाम है Afghani omelette eggs with potatoes and tomatoes. तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक पैन में वन बाय फोर कप तेल को गरम कर लेंगे। तेल के गरम होते ही हमें इसमें डाल देना है एक कप बारीक कटे हुए आलू। ये कच्चे आलू हैं, बस आपको इनको बारीक काटना है। और इसको मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। इससे आलू हल्के से सॉफ्ट भी हो जाएंगे और फ्राई भी हो जाएंगे। आलूओं को मैंने दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हमें इसमें हाफ़ कप डाल देनी है प्याज। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज है, इसको मैंने ऑमलेट कट काट लिया है, फ़ाइन चॉप कर लिया है। इसको भी हम डेढ़ से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इससे प्याज हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर प्याज को भी मैंने डेढ़ से दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हमें इसमें डालना है एक कप टमाटर। ये दो मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, इनको मैंने फ़ाइन चॉप कर लिया है। और इसी के साथ हमें इसमें हाफ़ टी स्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है और हाफ़ टी स्पून डालना है काले मिर्चों का पाउडर। मैं यहाँ पर इसमें और मसाले कुछ भी नहीं ऐड कर रही हूँ, क्योंकि Afghani Omelette में और मसाले कुछ भी नहीं ऐड होते, सिंपली नमक और काली मिर्च डलता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं तो आप इसमें लाल मिर्चों का पाउडर डाल सकते हैं, धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। अब हमें इसको ढककर पकाना है छः से सात मिनट के लिए, जब तक हमारे आलू सॉफ्ट हो जाएं तब तक पकाएंगे। तो यहाँ पर छः से सात मिनट लो फ्लेम पर मैंने इसको पका लिया है और आलू हमारे सॉफ्ट हो गए, टमाटर भी सॉफ्ट हो गए। मैंने इसमें एक टमाटर और ऐड करा था बाद में, मुझे कम लग रहा था। और अब हमें इसमें चार से पाँच अंडे डाल देने हैं, जितने आपको ज़रूरत हो उतने अंडे आप इसमें डाल लीजिएगा। मैं पाँच अंडे डाल रही हूँ। और इस पर थोड़ा सा नमक और काली मिर्च छिड़क देंगे, जिससे कि अंडे जो हैं वो फीके ना लगें। गैस की फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो रखनी है, इस बात का ध्यान रखना है। अब हम इसमें हरा धनिया और हरी मिर्चें ऐड करेंगे। हरी मिर्चों को मैंने काटा नहीं है, आप चाहे तो काट कर डाल सकते हैं। अब इसको ढक कर पकाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर सात से आठ मिनट के लिए। नीचे कोई हैवी बॉटम तवा या फिर जाली भी आप लगा सकते हैं। बिल्कुल धीमी आंच पर मैंने इसको सात से आठ मिनट के लिए पकाया है। और ये देखें अंडे यहाँ पर पक चुके हैं, जर्दी भी थोड़ी सी पक गई है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाई है मैंने जर्दी। आप यहाँ पर इसकी कुकिंग टाइमिंग अपने हिसाब से भी रख सकते हैं। ये देखें मैंने नीचे ये जाली लगा दी थी जिससे कि नीचे की जो परत है वो सिक्योर रहे, जले नहीं। अगर आप ज़्यादा पकी हुई जर्दी पसंद करते हैं तो ज़्यादा देर पका सकते हैं, कम पकी हुई जर्दी पसंद करते हैं तो थोड़ा कम टाइम पका सकते हैं। अब हम इसको सर्व करेंगे। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया इस पर और गार्निश कर रहा है।
तो इस तरह से एकदम आसान और बहुत ही मज़ेदार हमारा Afghani Omelette बनकर तैयार है। इसको सर्व करते टाइम इस तरह से इसको सर्व करेंगे कि जो इसकी निचली परत है, यानी कि आलू और टमाटर की, वो भी साथ में आए इस तरह से। और इसको मैं यहाँ पर सर्व कर रही हूँ बन के साथ। आप चाहें तो स्लाइसेस के बीच में रखकर एज अ सैंडविच भी इसको खा सकते हैं, या फिर आप पराठे से, रोटी से, पाव से, जिससे भी आप प्रेफर करते हो उसके साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.